अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मारिया ख़ान है और मैं Ammanat.com से बिलोंग करती हूँ। आज मैं जिस प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करूँगी उसका नाम है Al Makkah City. Al Makkah City के इंट्रोडक्शन की तरफ आते हुए Al Makkah City एक लग्जरी रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट है और ये न्यू इंटरनेशनल islamabad Airport के क्लोज प्रॉक्सिमिटी में लोकेटेड है। बेसिकली यहाँ पर तमाम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया गया है। यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ लोगों को प्रोवाइड की जाएंगी, जो यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो यहाँ का मास्टर प्लान है, इन सब चीज़ों में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया गया है। और उसके अलावा ये एक बहुत ही आइडियल लोकेशन पर बेस्ड है। यहाँ पर तमाम वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी जो कि एक तो एंटरटेनमेंट के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके अलावा जितनी भी मेन नेसेसिटीज़ जो कि बेसिक ह्यूमन नीड्स हैं, जैसे कि हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल्स हैं और कॉलेजेस हैं, मेडिकल हेल्थ केयर सेंटर्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, यहाँ यहाँ पर ये हर चीज़ यहाँ पर अवेलेबल होगी। अब अल मक्का के मास्टर प्लान के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली अल मक्का जो है वो फोर ब्लॉक्स में डिवाइडेड है with farm houses, with farm house plots. तो उसके जो ब्लॉक्स हैं वो डिवाइडेड हैं ए, बी, सी और डी ब्लॉक में। और इसके अलावा जो उसके रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं उसमें डिफरेंट साइजेस अवेलेबल हैं, पाँच मरला, दस मरला और एक कनाल। और जो उसके कमर्शियल प्लॉट्स हैं उसमें दो साइजेस अवेलेबल हैं, पाँच और दस मरला। और उसके अलावा जो उसके फार्म हाउस प्लॉट्स हैं उसमें भी डिफरेंट साइजेस अवेलेबल हैं, जैसे कि दो कनाल, चार कनाल, पाँच कनाल, छः और आठ कनाल, और ये तमाम साइजेस यहाँ पर मौजूद हैं। तो इसका जो मास्टर प्लान है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स और इंटरनेशनल फैसिलिटीज़ को देख कर बनाया गया है। इसकी जो मेन रोड है वो सिक्सटी फीट वाइड है और जो उसकी सब रोड्स हैं वो one hundred twenty feet wide हैं। और उसके अलावा जो उसकी आ, बाकी सड़कें हैं वो काफ़ी कुशादा सड़कें हैं। यहाँ पर तमाम वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से और उसके अलावा मेन ह्यूमन नीड्स के उसके ऊपर पूरा उतरती हैं। इसके हर ब्लॉक का एक अपना कमर्शियल सेंटर मौजूद होगा जहाँ पर तमाम फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, जैसे कि शॉप्स हो गई, रेस्टोरेंट्स वगैरह हो गए। यहाँ पर तमाम वो सहूलियात हर ब्लॉक में सेपरेटली प्रोवाइड की जाएंगी। अब बात करते हैं अल मक्का की लोकेशन के बारे में।
जैसे कि आप देख सकते हैं, अल मक्का एक बहुत ही प्राइम लोकेशन पे मौजूद है। ये चक्री इंटरचेंज से सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट की दूरी पर मौजूद है।
इसकी जो लोकेशन है वो न्यू इंटरनेशनल islamabad Airport के काफ़ी करीब है और उसके अलावा इसकी सराउंडिंग में 15 मिनट्स के फासले पर कुर्तुबा सिटी और ब्लू वर्ल्ड सिटी और कैपिटल स्मार्ट सिटी मौजूद हैं। और इसकी जो लोकेशन है वो इस तरह की है कि इससे islamabad बहुत ज़्यादा करीब है और ये एक आइडियल लोकेशन है इन्वेस्टर्स के लिए जो कि फ्यूचर में कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं प्रॉफिट गेन के लिए। ये उनके लिए एक आइडियल लोकेशन है क्योंकि ये एक मिडिल पॉइंट बनता है और यहाँ से तमाम सड़कें और तमाम दूसरी जगहें काफ़ी करीब हैं। अब बात करते हैं फैसिलिटीज़ के बारे में जो अल मक्का प्रोवाइड कर रहा है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि ये इनकी जो भी फैसिलिटीज़ हैं वो सारी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करती हैं। तो यहाँ पर ई टैग एंट्री होगी, यहाँ पर यूएस स्टैंडर्ड के हॉस्पिटल्स बन रहे हैं, इनकी जो मॉस्क है वो बाबरी मस्जिद जो कि इंडिया में लोकेटेड है उसकी रेप्लिका बन रही है और उसके अलावा तमाम बेसिक नेसेसिटीज़ जो कि रेजिडेंट्स को ज़रूरत होती है जिनकी वो सब यहाँ पर अवेलेबल है होंगी, जैसे कि कॉलेज हो गए, स्कूल हैं और मेडिकल हेल्थ केयर सेंटर्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं और उसके अलावा इनका जो वाटर, गैस एंड इलेक्ट्रिसिटी का सिस्टम है वो सारा अंडरग्राउंड है, इनका सीवरेज सिस्टम सारा अंडरग्राउंड है। तो ये एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जो कि ना सिर्फ एक अच्छी जगह पर रहना चाहते हैं बल्कि उन इन्वेस्टर्स के लिए जो कि एक अच्छा प्रॉफिट गेन करना चाहते हैं, उनके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है फॉर इन्वेस्टमेंट। अब बात करते हैं अल मक्का के डेवलपर्स के बारे में। तो अल मक्का के जो डेवलपर्स हैं वो पाक बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड हैं और ये लोग जो हैं इनका जो एम है, जो उनका टारगेट है, ये लोग लोगों को एक कंफर्ट और एक लग्जरी प्रोवाइड करना चाहते हैं और इस चीज़ का ख्याल रखना चाहते हैं कि ये इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ उन लोगों के लिए प्रोवाइड करें जो कि इन्वेस्ट करना चाहते हैं और एक बहुत ही अच्छी जगह पर रहना चाहते हैं। तो इनका ये एम है कि ये लोग लोगों को डिफरेंट किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ से प्रोवाइड करें ताकि वो लोग अच्छी जगह पर इन्वेस्ट कर सकें और अच्छी जगह पर रह सकें। बेसिकली ये लोग कम्युनिटी सर्विसेज के हिसाब से एक नया स्टैंडर्ड सेट करना चाहते हैं और ये इनका मेन गोल है। अब बात करते हैं अल मक्का के एनओसी के बारे में। Ammanat की टीम ने एनओसी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन खुद पर्सनली कलेक्ट की है। तो बेसिकली इनकी जो भी डॉक्यूमेंटेशंस हैं वो ऑलरेडी आरडीओ को सबमिट हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक के लिए इनके पास एनओसी मौजूद नहीं है। लेकिन इनकी जो भी प्रोसेसिंग है फॉर एनओसी वो अभी तक जारी है, लेकिन इनके पास लैंड मौजूद है और जो भी इनके क्लाइंट्स हैं जो कि इनसे प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं ये इनको रजिस्ट्री प्रोवाइड कर रहे हैं लैंड के हिसाब से।
अब Al Makkah City के पेमेंट प्लान के बारे में बात करें तो इसके तीन कैटेगरीज हैं प्लॉट्स की, रेजिडेंशियल, कमर्शियल और फार्म हाउसेस। और जो इसके रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं उसमें भी डिफरेंट कैटेगरीज हैं, डिफरेंट साइजेस हैं, पाँच मरला, दस मरला और एक कनाल। और पाँच मरला की जो टोटल प्राइस है वो है ग्यारह लाख नब्बे हज़ार और उसकी डाउन पेमेंट है सिर्फ एक लाख बीस हज़ार। और जो उसका दस मरले का प्लॉट है वो है ट्वेंटी वन लाख का और इसकी जो डाउन पेमेंट है वो है सिर्फ दो लाख दस हज़ार। और जो एक कनाल का प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है थर्टी वन लाख और इसकी जो डाउन पेमेंट है वो है three lakh ten thousand rupees. अब अल मक्का के कमर्शियल प्लॉट्स के बारे में बात करें तो इसकी भी दो कैटेगरीज हैं, पाँच मरला और दस मरला। और जो उसके पाँच मरला प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है सिक्सटी लाख और इसकी डाउन पेमेंट है सिर्फ सिक्स लाख रुपीज़। और जो इसका दस मरले का प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है वन करोड़ ट्वेंटी लाख और इसकी डाउन पेमेंट है सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व लाख रुपीज़। अब अल मक्का के फार्म हाउस प्लॉट्स के बारे में बात करें तो उसके प्लॉट की डिफरेंट कैटेगरीज हैं, two kanal, four kanal, five kanal, six kanal and eight canals. और जो उसकी टू कनाल की टोटल प्राइस है वो है forty six lakh fifty thousand और इसकी डाउन पेमेंट है nine lakh thirty thousand rupees. और जो इसका चार कनाल का प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है sixty six lakh fifty thousand और इसकी जो डाउन पेमेंट है वो है थर्टीन लाख थर्टी थाउजेंड।
जो इसका फाइव कनाल का प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है एटी फोर लाख और इसकी जो डाउन पेमेंट है वो है सिक्सटीन लाख एटी थाउजेंड। और इसकी जो छः कनाल का प्लॉट है उसकी टोटल प्राइस है वन करोड़ और इसकी जो डाउन पेमेंट है वो है ट्वेंटी लाख रुपीज़। और इसकी जो लास्ट कैटेगरी है वो है आठ कनाल, उसकी टोटल प्राइस है वन करोड़ थर्टी सिक्स लाख और इसकी डाउन पेमेंट है twenty seven lakh twenty thousand rupees.
अब बात करते हैं Al Makkah City के डेवलपमेंट स्टेटस के बारे में। तो Al Makkah City का जो ए और बी ब्लॉक है वहाँ पर कंस्ट्रक्शन काफ़ी तेज़ी से जारी है। इनके सारे ही ब्लॉक्स पे वैसे काम हो रहा है, लेकिन ए और बी पे ज़्यादा फास्टली इसके ऊपर काम हो रहा है। और उसके अलावा by the end of two thousand and twenty one इन लोगों की बैलेटिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। अब हम Al Makkah City के बुकिंग प्रोसीजर्स वगैरह की तरफ आते हैं। स्टार्टिंग फ्रॉम बुकिंग प्लान, इनकी जो बुकिंग है वो टेन परसेंट से स्टार्ट हो जाती है एंड फॉर फर्दर डिस्काउंट आप Ammanat.com से कांटेक्ट कर सकते हैं। अब Al Makkah City के बुकिंग प्रोसीजर के बारे में बात करते हैं और इनके लिए, इनकी बुकिंग के लिए जो जो प्रोसीजर है उसके लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स नीडेड होंगे। तो बेसिकली बुकिंग प्रोसीजर इनका बहुत ही सिंपल है। आपको चाहिए होंगी two C N I C copies और दो पासपोर्ट साइज़ इमेजेस जो कि मेन एप्लीकेंट है उसकी, और उसके अलावा चाहिए होंगी दो C N I C copies जो कि नॉमिनी है उसकी और दो पासपोर्ट साइज़ इमेजेस वो भी जो नॉमिनी है उनकी। इनकी बहुत ही सिंपल बुकिंग प्रोसीजर है। अब इस वीडियो को एंड करते हुए मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपको वो जो इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड थी वो आपको इस वीडियो के थ्रू मिल गई होगी। उसके अलावा मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने उन लोगों के साथ शेयर करें जो कि इस इंफॉर्मेशन से फ़ायदा उठा सकते हैं। और अगली दफ़ा तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।
Ammanat.com, Pakistan's first investment portal. मशवरा अमानत है।